एक बार एक लड़का परीशन हाकाश होकर गोजी के पाँज जाता है, और कहता है कि गोजी में बहुत परिशन हूँ, मुझे बहुत सारे पैसे की जरौत है, मैं चामतों कि मेरी पैरेंट और मेरे फेमिली बहुत खुश है अर उने में पूरी दुनिया घुंग हूँ, और य अइसी जगह लेकेगे जाब बहुत सारे कंकर पड़ेके और उस लड़के से कहा की इतने सारे कंकर में शे एक ऐसा कंकर है जो हज धातू को यानि हाग मेटल को सोने में बदल सकता है वो कंकर जिस पर रखोगे वो सोने में पड़िवतित हो जाएगा और उस कंकर की पैचान उसके तापमांग से होगी और ये सब कंकर छुपकर देखोगे तो ठंडा लगेगा और उस सोने में बदल देने वाला कंकर को पुग्रोगे तो गरम लगेगा गुरुजी ने कहा कि अगर तुम्हें वो कंकर मिल जाता है तो तुम वो सब कुछ कर पाओगे जो तुम अपने लाइफ में करना चाहते हो तुम बहुत ही अमीर बन जाओ लड़का बहुत खुश हुआ और सोचने लगा कि कुछ दिनों की तो बात है मुझ जाता है उसने उस सारे कंकर जो हाथ में चूकर ठंडे लगे उसे मैसूस करके उसे समुंदर में फेक देता क्यूकि अगर वो कंकर समुंदर में ना फेक है तो फिर से उस कंकर में मिल जाएगा क्यूकि बहुत सारे कंकर थे और वो रोज कंकर को हाथ से पकरकर मैसूस कर जल जल्दी हेंडे कंकर को फेक देता, ऐसे करते करते पहले एक दिन diff दो दिन और ऐसे करके 4 मिहने हो चुकति ठीज्बे और फिर इसकी कंकर को पकरकर फैकने की स्पीड बढ़ चुकी थी लड़के को भरोसा तो था कि कंकर मिल जाएगा लेकिन और जैसे जैसे दिन गुजर रहे थे कंकर को ध्यान से परकना कम कर रहा था और अब तो इतनी बारे की से नहीं परक रहा था जितना स्टार्टिंग में परक रहा था लड़के को ये हैबिट हो चुका था कि फोटाफर कंकर को परकना और फैक देना और ऐसे करते करते छे मैने के लास में कंकर उसकी हाथ में आया उससे गरम मैसूस तो हुआ लेकिन फोटाफर कंकर को भी समंदर में फैक दिया दोस्तों क्यूंकि उसकी जल्दी कनकर फैकने की आदत बन चुकी थी उसने उसे भी फैक दिया और फैकने की एक सेगन बाद ही उसे अपने गलती समझ में आया और हाग की मोटी चोड़ से टाइट कर ली क्यूंकि उसे मालूम चल चुका था कि उसने वो चमतकरी पत्थर मंदर में फैक दिया दोस्तों इस कहानी से हम क्या सीख सकते हैं इससे हमारी सारी जिंद्री बदल सकती है और इस कहानी में ऐसा क्या है जो हमारी सोच बदल सकती है दोस्तों इस दिन अपने अपने हर दिन हर पल को हलके में लेना शुरू कर दिया इससे धीरे-धीरे हलके मे लेना आपकी habit बन जाएगी और जब कोई बड़ा opportunity आएगा उसे भी इस habit के चलते गलती से हलके में ले लोगी फिर बाद में पश्ता होगी और फिर बाद में सोचरी की उस दिन मेरे पास इतना बड़ा मौका था उस opportunity को हासिल करने का और जिसे इस लड़के ने गबा दिया इ असी यहांत मीन अलचा का यहांतु लें हर दिन क हलके में मतलूब करके हैं कब बैसा गरम कंकर आपको मिल जाए आपको पता भी नहीं से अब हार दिन कंकर को ऐच्छी से पड़कना है यानि हार दिन अच्छे से सीठना है ज्यांün जिन वान लायफ बदल सकता है इसलिए अपने हार दिन को उवेश्ट मत करो इसे जितना हो सके उतना इटलाइस करो हर पल बहुत किम्ती है इस जिंदिगी को हर पल ऐसे जियो कि आपको आपको अपोचिटी नजर आए जैसे हर कंकर आपके लिए उजादू वाला कंकर हो दोस्ते वीडियो को पूरा सुनने के बाद कॉमेंट में मुझे जरू बताना की इस वीडियो से आपने क्या सिखा आपके लाइफ में क्या क्या बदलावाई